स्पीकर इस मिस्टर संजय सिंग, यौर टाइम इस 12 मिनिस मिस्टर संजय सिंग धन्यबाद मानिवर, आपने बजट पर मुझे बोलने का मौका दिया मैं अपनी बात सुरू करना चाहूंगा मानिवर हमारे कुछ दोस्त जो कभी इधर हुआ करते थे अब वो उधर चले गए है, उनके लिए चंद पंक्तियों से अपनी बात सुरू करूंगा कि कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ, कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ मैं हूँ किसी के साथ, मेरा दिल किसी के साथ तो जो लोग उधर चले गए मानिवर उनका दिल हमारे साथ है भले वो किसी के साथ हो मानिवर इस बजट का बहुत धोल पीटा जा रहा है कि बड़ा क्रांतिकारी बड़ा अच्छा बजट बड़ा विक्सित भारत का बजट है यह बजट क्या है मानिवर पूरे देश को पता चलना चाहिए कि भारत माता की सेना रक्षा के लिए जो बजट आता है उस बजट में कटोती करने का काम किया गया नव दसमलो छे प्रतिसत से घटा कर नव दसमलो चार तीन प्रतिसत किया गया भारत का अनदाता किसान जो अपने खून पसीने से देश को चलने का काम करता है मानिवर उसका बजट क्रिसी का बजट तीन दसमलो दो प्रतिसत से घट दो जीरो प्रतिसत से घटा कर तीन दसम बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि स्वास्त का बजट 1.97% से घटा कर 1.85% किया गया ट्रांस्पोर्ट का बजट 11.48% से घटा कर 11.28% किया गया पेंसन जहां एक तरह पुरानी पेंसन की बहाली की मांग हो रही है लाखो करमचारी सदक पर है और मांग करते हैं कि पुरानी पेंसन बहाल किया जाए इस सरकार ने पेंसन का बजट 5.2 जीरो प्रतिसद से घटा कर 5.0 जीरो चार प्रतिसद करने का काम किया एनरजी का बजट दो दसमलो एक जीरो प्रतिसत से घटा कर एक दसमलो चार दो प्रतिसत करने का काम किया वैग्यानिक विभाग का बजट दसमलो साथ प्रतिसत से घटा कर दसमलो छे प्रतिसत करने का काम किया Food Subsidy का बजट 4.38% से घटा कर 4.25% करने का काम किया North East के विकास का बजट Manipur की तो चर्चा आपने नहीं की लेकिन North East के विकास का बजट आपने 0.13% से घटा कर 0.12% करने का काम किया सामाजिक कल्यान जिसमें आपका बिलकुल यकीन नहीं है उसका भी बजट आपने घटाया एक दसमलो दो दो प्रतिसत से घटा कर एक दसमलो एक साथ प्रतिसत करने का काम किया आपने फर्टिलाइजर का खात का बजट तीन दसमलो आठ आठ से घटा कर तीन दसमलो चार प्रतिसत करने का काम किया और फूट सबसिडी आपने घटाने का काम किया ये है आपके विक्सित भारत के खोखले बजट की सचाई हर वर्ग को आपने चोट पहुँचाने का काम किया मानवर आप कहते हैं आप दुनिया की पांचमी बड़ी अर्थ विवस्ता है पाँचवें बड़ी अर्थ ववस्ता हैं अरे ये तो सच्चाई बताईए कि ये पाँचवें बड़ी अर्थ ववस्ता किसके लिए हैं आप आपने चंद पूंजी पत्यों का 16 लाग करोण रुपे माफ किया ये इस देश की सच्चाई है आपने 16,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 पी दो गुना करेंगे आपने MSP दो गुना नहीं की आपने किसानों की food subsidy काटने का काम किया fertilizer subsidy काटने का काम किया किसी छेतर को देने वाले budget को कम खतम करने का काम किया बेरोजगारों को उम्मीद थी 10 साल में आपने कहा था मानवर 20 करोन नोकरियां देंगे 20 करोन नोकरियां आपने नहीं दी फिर नोजवानों ने कहा नोकरी दो नोकरी दो फिर आपने कहा पकोड़ा तलो पकोड़ा तलो फिर आपने कहा पान की दुकान लगा लो पान की दुकान लगा लो फिर आपने कहा चार साल की नौकरी कर लो सेना में चार साल की नौकरी मैं मानिवर आपके माध्यम से भारत के प्रधान मंतरी से बड़ी बिनमरता पूरवक पूछना चाहता हूँ देश के प्रधान मंतरी को 73 साल की उमर में तीसरी बार प्रधान मंतरी बनना है लेकिन किसान का बेटा नौजवान सेना में चार साल की नौकरी करेगा ये भेदभाव क्यों है? मैं पूछना चाहता हूँ मैं पूछना चाहता हूँ मानिवर आपके महध्यम से इस सरकार से जानना चाहता हूँ अगली योजना क्या आएगी आपकी आप कह रहे हो इंटरंशिप योजना ट्रेनिंग योजना 5,000 रुपए की ट्रेनिंग ले लो मनवर 5,000 रुपए की ट्रेनिंग 500 बड़ी कमपणियों में आप देंगे मुझे भारत की 100 कमपणिया आप बता दीजे जिसमें एक कंपनी में आप 4,000 ट्रेनी रख सकते हैं एक कंपनी बता दीजे जिसमें आप 4,000 प्रसिक्चू आप रख सकते हैं ट्रेनिंग के तौर पे ये भी आपका आंकडा सिर्फ एक जुमला है इसके अलामा कुछ नहीं है आज अब मुझे लगता है एक ही योजना बाकी रह गई है मानवर वो योजना है कि हमारी भारत की सरकार आधनी नरेंदर मोदी जी की सरकार अगली योजना लेके आएगी कि इस देश के नौजवानों को मुफ्त में 5 करोन 14 बाटा जाएगा भीक मांगो योजना भीक मांगो योजना लाने का काम ये लोग करेंगे मानवर इस देश में आपने अर्थ बेवस्था को लेके कहा आप पांचवी बड़ी अर्थ बेवस्था है वो पांचवी बड़ी अर्थ बेवस्था का लाव किसको मिल रहा है आपके चंद पूजी पती मित्रों को जिसका 16 लाख करोड रुपए आपने माफ किया जो हजारों करोड लूट कर हिंदुस्तान से चले गए मानिवर मैं बड़ी बिनमरता पूरवक कहना चाहता हूँ मित्रों बड़ी डिलिटेट ठीक है सरथ मानिवर मैं बड़ी बिनमरता पूरवक आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ क्या इस देश की अर्थ व्यवस्था में रेडी पत्री वालों का कोई योगदान नहीं जो 10 करोड रेडी पत्री वाले पूरे देश में है उनका कोई योगदान नहीं है क्या मानिवर वो भी सरकार को टैक्स भरते है आपकी सरकार उनको भी फूटी आख से देखना नहीं चाहती आपने रेडी पत्री वालों को कहा अपने नाम के आगे नेम प्लेट लगाओ अपने नाम के आगे नेम प्लेट लगाओ हिंदूों की मुसल्मान, दलितों की पिछे, आधिवासी हो क्या हो या बताओ, मैं पूछना चाहता हूँ आपके मार्ध्यम से सरकार के कहना चाहता हूँ मानिवर अगर नेम प्लेट लगवाना है तो लगवाईए गले में नेम प्लेट, नीरो मोदी के गले में नेम प्लेट लगवाईए कि 20 हजार करोड रुपए हिंदूस्तान का वो बाकी है लगवाईए नेम प्लेट, 10 हजार करोड रुपए विजे माले हिंदूस्तान का बाकी है लगवाईये नेम प्लेट गले में ललित मोधी के की तीन हजार करोड रुपए हिंदुस्तान का लूट के भाग गया लगवाईये नेम प्लेट मानिवर मैं कहना चाहता हूं नितिन संदेसरा के कि वो छे हजार करोड रुपए हिंदुस्तान का लूट के भाग गया लगवाईये नेम प्लेट आदानी के कि ये धाई लाग करोड रुपए का करजा आपने एक आद्मी को दे रखा है लगवाईये नेम प्लेट पन पूंजी पतियों को जिनोंने अंदुस्तान के बैंकों को खाली करने का काम किया मानिवर एक स्थानवर अक्साइड के आप काफी कुछ काय गएं, दिए डिए भारेमे, भाकी तो… और यॉल पाकी तो यॉल भर भारेमे, काफी कुछ कहाय गए है, फिर जाएंद। because these have been taken in stride so all that will be deleted and we will unless you have real factually formed a material use a name other make your point thank you sir manwar मैं तो ये कहना चाहरा था आपके माध्यम से के इस तरह के काम देश के अंदर नहीं होने चाहिए भारत एक धर्म निर्पेक्च रास्ट्र है और हम जानते हैं अपनी सामाजिक वेवस्था में मैं जानता हूँ इनके मन में दर्द होगा मान्यवर अभी चुनाव हारे हैं ये उत्तर प्रदेश में तो वहाँ पर अगर कोई बोर्ड लगाएगा जाटाव धाबा एक सेकंड जाटाव धाबा कोई लगाएगा कोई अपने धाबे के आगे अगर बालमी की धाबा लिखेग तो आप लोग उसके आखाने नहीं जाओगे मैं जानता हूँ आपकी मानसिक्ता आप वो लोग हैं जिन्होंने भारत के ततकाली इन रास्टपती स्री रामनात कोविच जी को प्रभु स्री राम के मंदिर के शिलन न्यास में नहीं बुलाया आप वो लोग हैं जिन्होंने बौजूदा रास्टपती स्रीमती द्रोबदी मुर्मूजी को राम मंदिर के उद्घाटन में नहीं बुलाया आप दलितों से, पिछडों से, आदिवासियों से, अल्ब संक्कों से, मुसल्मानों से, नफरत करने का काम करते हैं यह आपकी सच्चाई है इसलिए नेम प्लेट मत लगवाईए नेम प्लेट लगवाना है तो जिन्होंने देश की बैंकों को लूटा है उनका नेम प्लेट लगवाईए और मानिवर, मैं आपके माद्यम से, इस सरकार से कहना चाहता हूँ इनका बजट पढ़ रहा था इनका बजट पढ़ रहा था मानिवर जेलों को भी इनोंने कम बजट दिया अरे जेल का बजट तो बढ़ा दीजे तीन सो कर्म रुटे जेल का बजट जेल का बजट बढ़ा दीजे अरे अभी हमको जेल में भेजा रहे कल तुमको जेल में आना है तुम सबको जेल में है, जेल का बजट पार दो, जेलों को ठीक कर दो, अगला नंबर तुम्हारा है, तुम्हें जेल में आना है, इसमें कम जेलों को ठीक कर दो, अगला नंबर तुम्हारा है, मैं जेल के बजट पर बोलागा, मानवर मैं जेल के बजट पर बोलागा, मानवर कपील है जेल का बज़र बढ़ाने के लिए और इस पर आप बोर फरमाईए धन्वासर ठीक है ने दन्वासर एक प्रस्ट भूमी में है मानवार मानवार इसका ध्यान रखा जाएगा इन्होंने नहाई पालिकाओं के लिए जो बज़ट रखा वो नाकाफी है पांच करोन केस पेंडिक है इस देश के अंदर और छे लाख लोगों को पूरे देश में झेलों में रखा गया है जिसमें करीब करीब 76% under trial है इसका मतलब आपका मकसद न्याई दिलाना नहीं है आपका मकसद किसी मामले की सचाई तक पहुचना नहीं है आपका मकसद है पकल पकल के एक एक व्यक्ति को जेल में डालना आपने दिल्ली के मुख्य मंतरी को जिनकी सुगर 36 बार 50 से निचे जा चुकी है आपने दिल्ली के मुख्य मंतरी को पकल के जेल में डाल दिया अब इनको बार बार मौका मत दीजिए मुझे अपनी बार मौका मत दीजिए I'm not yielding sir I'm not आपने दो बार का मत दीजिए हैटिट बना लिया इनोंने sir दिल्ली के मुख्य मंतरी को इनोंने पकल के जेल में डाल के रखा दिल्ली के सिक्षा मंतरी को इनोंने दो साल से जेल में रखा दिल्ली के स्वास्त मंतरी को इनोंने दो साल से जेल में रखा आप एक एक विपक्ष के नेता को पकड़ पकड़ के जेल में डालते हैं हेमन सुरेन को मुख्यमंत्री को जेल में आपने रखा संजे रावत को जेल में रखा अनिल देसमो को जेल में रखा सब को पकड़ पकड़ के आप जेल में रखते हैं बंगाल के तीन मंत्रियों को अपने पकड़ के जेल में रखा आपका मकसद ट्राल कराना नहीं, नया दिलाना नहीं आपका मकसद हम लोगों को पकड़ के जेल में रखना है जितना जेल में डालोगे, जितना जेल में डालोगे मैं आपसे कहना चाहता हूँ जितना जेल में डालोगे उतना गर्त में जाओगे जिसने भी ये राजनीती की है उसका समापन हो गया है अभी 240 पे पहुँचे हो कल 24 पे पहुँचोगे इसके बाद 2 पे भी आओगे मैं एक दो मिनिट और मैं बस ट्रैक निवाद खतम करूँगा मेरे टाइम से उसको काट लिजेगा मानुवर भेदभाओ की बात सबसे भेदभाओ उनको करना है मुसल्मानों से भेदभाओ सिक्षों से भेदभाओ इसाईयों से भेदभाओ दलितों से भेदभाओ पिछलों से भेदभाओ और अब राज्यों से भेदबाओ राज्यों से भेदबाओ महिलाओं से भेदबाओ क्या भेदबाओ की असर इन्होंने दो लाख बतीस हजार करोन रुपए दो लाख बतीस हजार करोन रुपए दिल्ली के लोगों ने सरकार के केंद्री खजाने में टैक्स के रूप में धिया, जिय स्टी और इंकम टैक्स के रूप में, बदले में हमको कितना मिलता है? जीरो, नौ साह से आप दिल्ली को बजट नहीं देते, पंजाब के लोग, बस मेरे में से काट लीजे, सर एक दो मिनट काट लीजे, पार्टी पार्टी के उस का पैसा रोक रखा है विपक्ष के राज्यों का पैसा आपने रोक रखा है यह भेदभाव क्यूं कर रहे हैं आप क्यूं कर रहे हैं आप लिखते हैं राज्यों के विकास से देश का विकास है कि आप राज्यों के विकास कर रहे हैं एक एक करके तार्ग करके विपक्षी रा कोई लेना देना नहीं है सिख्षा से इनका कोई लेना देना नहीं मानिवर क्यों लेना देना नहीं है क्योंकि दिल्ली विश्विद्याले में मनुई स्मृति पढ़ाने जा रहे हैं ये लोग मनुई स्मृति पढ़ाएंगे कि डलितों के पिछडों के जिनको आप शूद्र कहते हैं आप शूद्र कहते हैं अगर वो स्लोक सुन लेंगे तो उनके कान में पारा आप कैसे डालेंगे ये पढ़ाई आपकर आने जा रहे है दिन्ली विशुदि जाले में ये पढ़ाई आपकर आने जा रहे है इसलिए मानिवर मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ ये बजट हिंदुस्तान के किसान के खिलाफ है ये बजट हिंदुस्तान के नौजवान के खिलाफ है ये बजट हिंदुस्तान के ब्यापारियों के खिलाफ है ये बजट सिर्फ और सिर्फ मोदी जी के मित्रों के लिए बनाए गया है मित्रों के लिए बनाए ग हाँ, हौनरेबल मेंबर्स